असम में Congress ने महाजोत के दो प्रमुख सहयोगी दलों AIUDF, All India United Democratic Front, जो Maulana Badruddin Ajmal की पार्टी है, और Bodo People's Front BPF, इन दोनों पार्टियों से रिश्ता तोड़ दिया है। Congress का कहना है कि इन दोनों पार्टियों का रुझान भाजपा की ओर देखने को मिल रहा था और इसलिए उन्होंने ये रिश्ता तोड़ा है। एक और AIUDF के एक नेता ने मुख्यमंत्री himanta biswa sarma की सराहना कर दी थी, जो Congress को पच नहीं रही थी। वहीं दूसरी ओर bpf के लिए कहा गया कि वह गठबंधन धर्म का पालन नहीं कर रही थी और इस गठबंधन पर निशाना साध रही थी, इसलिए इन दोनों पार्टियों से रिश्ता तोड़ दिया गया। लेकिन असल बात कुछ और है और वही समझेंगे हम आज के वीडियो में। AIUDF के साथ गठबंधन करने के पक्ष में Congress के कई नेता शुरू से नहीं थे। ऐसा इसलिए क्योंकि AIUDF को माना जाता है कि वह बांग्लादेशी मूल के मुस्लिमों के हितों की रक्षा और उन्हें बढ़ावा देने के लिए बनी एक पार्टी है और इस पार्टी से गठबंधन का नुकसान जो मूल रूप से असमी लोग हैं उनका समर्थन प्राप्त करने में होगा। और साथ ही जो प्रमुख हैं Maulana Badruddin Ajmal, वह स्वयं शरिया अनुकूल परिधान पहनते हैं, टोपी लगाते हैं और दाढ़ी रखते हैं, जिससे इस पार्टी की छवि इस्लामवादी है और इससे जो स्वदेशी मूल के असमी लोग हैं उनका पक्ष और उनका समर्थन Congress प्राप्त नहीं कर सकती थी। लेकिन फिर भी जो राज्य का नेतृत्व था और Congress हाई कमांड था, उसने माना कि इस पार्टी से गठबंधन उन्हें एक तरह से सेक्युलर सिद्ध करेगा और इसलिए इस पार्टी से गठबंधन कर लिया गया। साथ ही यह भी सोचा गया था कि जहां पर बांग्लादेशी मूल के मुस्लिम की संख्या अधिक है वहां पर इस पार्टी से गठबंधन के कारण Congress को काफी समर्थन मिल जाएगा। फिर ये चुनाव बंटवारा हुआ जिसमें सीटों का बंटवारा हुआ और Congress पंचानवे सीटों पर चुनाव लड़ी, AIUDF को 20 सीटें दी गई, bpf को 12, सीपीआईएम को 2 और सीपीआई, सीपीआई माले, आईएनडी और राजद ये छोटे-छोटे दल थे जिन्हें एक-एक सीट दी गई। चुनाव परिणाम में Congress पंचानवे में से मात्र 29 सीट जीती। भले ही ये इसके पिछले बार यानी 2016 के आंकड़ों से 3 सीट अधिक है, लेकिन फिर भी जो सीटें इसे चाहिए थी सरकार बनाने के लिए वह नहीं जीत सकी। वहीं bpf 12 में से मात्र 4 सीटें और सबसे अच्छी स्ट्राइक रेट रही AIUDF की, जो 20 में से 16 सीटें जीती 75% के स्ट्राइक रेट के साथ। सीपीआईएम मात्र एक सीट जीती और अन्य किसी दल का महाजोत के गठबंधन में से खाता नहीं खुल सका और इस तरह कुल 50 के आंकड़े पर पहुंच सका महाजोत का गठबंधन, जो बहुमत से तो दूर था ही, लेकिन जो 100 सीटों की बात Congress का नेतृत्व कर रहा था उससे भी दूर था।
लेकिन चुनाव के बाद भी Congress के नेताओं ने माना कि AIUDF के साथ गठबंधन जारी रखना चाहिए क्योंकि यह उन्हें सेक्युलर दर्शाएगा। लेकिन अब ऐसा क्या हो गया जो गठबंधन तोड़ लिया गया? तो ध्यान दें तो छह सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं असम में और इनमें से कोई भी सीट ऐसी नहीं है जहां पर बांग्लादेशी मूल के मुस्लिम अधिक हो। ऐसे में AIUDF से कोई लाभ Congress को मिले इसकी संभावना नहीं और इसलिए Congress का वह जो दल था जो शुरू से AIUDF का विरोध कर रहा था, उसने अब एक लॉबी बनाकर जोर पकड़ा कि AIUDF से गठबंधन तोड़ दिया जाए क्योंकि Congress को इन उपचुनावों में सीटें जितानी है। इसका प्रभाव पड़ा और अंततः AIUDF से गठबंधन तोड़ दिया गया। लेकिन अब Congress यह प्रयास कर रही है कि वह किसी और छोटे दल से गठबंधन करे और अपनी पैठ बनाए कुछ अन्य क्षेत्रों में जहां पर उसकी अभी तक नहीं थी। ऐसे में उसने ढूंढा है अखिल gogoi को, जो कि एक वामपंथी और अराजकतावादी नेता हैं और उन्होंने भी इस चुनाव में चुनाव लड़ा था, जिनमें से 19 सीटों पर उनकी पार्टी चुनाव लड़ी थी, लेकिन raijour dal मात्र एक सीट जीत सकी जहां पर स्वयं अखिल gogoi खड़े हुए थे और यह था अपर असम में शिवसागर। मात्र एक सीट पर यह raijour dal चुनाव जीता है, लेकिन अब Congress सोच रही है कि इन छह सीटों के उपचुनाव में raijour dal के साथ मिलकर चुनाव लड़ा जाए। Congress का यह सोचना है कि जो भाजपा विरोधी वोट है उसे कोई जगह नहीं मिली थी कि वह कहां वोट डाले और इसलिए भाजपा को वोट चला गया। लेकिन अब जब AIUDF के साथ गठबंधन नहीं है तो स्वदेशी मूल के लोगों को इस raijour dal के गठबंधन के साथ Congress लुभा सकती है और इसलिए यह प्रयास जारी है। लेकिन ध्यान दें तो जो अखिल gogoi सीट जीते थे, माना जाता है कि मात्र वह सहानुभूति की लहर के कारण जीते थे। ऐसा इसलिए क्योंकि सीएए विरोधी जो प्रदर्शन असम में हुए थे उसमें दंगे भड़काने और अन्य गंभीर आरोप अखिल gogoi पर लगे थे, जिनके कारण उन्हें हिरासत में ले लिया गया था और फिर इसी के कारण सहानुभूति से वे चुनाव जीत सके थे। लेकिन उनकी पार्टी का कोई और नेता 19 सीटों में से नहीं जीत सका और इसलिए जो Congress सोच रही है कि इस गठबंधन से उसे लाभ होगा वह भी गलत ही सिद्ध होने वाला है। साथ ही अखिल gogoi एक और प्रयास कर रहे हैं कि वह मध्य और निचले असम में जो दूसरे लोग हैं जैसे कि बांग्लादेशी मूल के मुस्लिम, उन्हें भी आकर्षित करें और इस तरह से Congress सोच रही है कि AIUDF का एक विकल्प यह raijour dal बन सकता है। लेकिन अभी उन्हें याद नहीं है कि AIUDF के प्रति वे लोग अभी भी समर्पित हैं जो बांग्लादेशी मूल के मुस्लिम हैं और उनका समर्थन उसी पार्टी के साथ बरकरार है और raijour dal के पास कोई संभावना नहीं है कि वह इन क्षेत्रों में पकड़ बना सके और ऐसे में Congress जो गठबंधन कर रही है वह फलीभूत नहीं होगा। रही बात bpf की, तो यह गठबंधन शुरू से ही पता था कि ज्यादा नहीं चलने वाला है, क्योंकि bpf जब सर्वानंद सोनोवाल मुख्यमंत्री थे तो उनकी सरकार में एक सहयोगी दल रही थी भाजपा के साथ और अब वह एनडीए वापस लौटना चाहती है। लेकिन भाजपा ने यूपीपीएल के साथ गठबंधन कर लिया था, जो नई पार्टी है, और वह 11 में से 6 सीटों पर जीती थी। वहीं bpf 12 में से मात्र 4 सीटों पर जीत सकी थी। और ऐसे में बोडोलैंड टेरिटोरियल एग्रीमेंट के तहत जो क्षेत्र आता है उसमें भी Congress के लिए कोई संभावना नहीं रह जाती, क्योंकि इसमें जो क्षेत्रीय पार्टियां हैं वे दोनों भाजपा की ओर ही झुकती हुई नजर आ रही हैं। और ऐसे में Congress ने जो नुकसान किया AIUDF के साथ गठबंधन करके, उसकी भरपाई अब इस गठबंधन को तोड़ के तो नहीं हो सकती। मैं हूं निष्ठा अनुश्री, Swarajya को सब्सक्राइब अवश्य करें।